नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा एक इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल डिस्प्यूट के बारे में जो हाल ही में सॉल्व हो गया है। ये डिस्प्यूट है Canada और Denmark के बीच में चल रहा Whisky war. जी हाँ, आपने बिल्कुल सही टाइटल पढ़ा है, थंबनेल देखा है। This was called the whisky war. तो डिस्प्यूट एक आइलैंड को लेकर था जो Canada और Denmark के बीच में डिस्प्यूटेड है और इसे इन्होंने सॉल्व कैसे किया है, यहां पर यूएन क्लॉज का क्या रेलेवेंस है, इन्हीं सब पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे। तो आइए इस टॉपिक के बारे में ज्यादा जानते हैं। उससे पहले एक सवाल आपको मैं पूछना चाहता हूं। 2022 के यूपीएससी प्रीलिम्स में भी ये पूछा गया था, यूएन क्लॉज से संबंधित सवाल है। इन तीनों स्टेटमेंट को पॉज करके एक बार पढ़िए, lecture के अंत में मैं आपको इसका आंसर देने वाला हूं। अगर आप हमारे लेक्चर्स के रेगुलर अपडेट्स पाना चाहते हैं तो pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अभी भी हमारे आधे दर्शक बिना सब्सक्राइब किए चैनल को देखते हैं, so I request them to please subscribe to the channel. Telegram पर आप लेक्चर्स के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, नोट्स बनाने में आपको फायदा रहेगा। Unacademy ऐप पर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स की एक सीरीज मैं चला रहा हूं, संशोधन नाम की ये सीरीज है। इसका नेक्स्ट lecture कल शाम छह बजे होने वाला है, लिंक नीचे पहले कमेंट में आपको मिल जाएगा। Do watch this lecture as well, ये लाइव क्लासेस चल रही हैं। तो जिस आइलैंड को लेकर ये डिस्प्यूट चल रहा था Denmark और Canada के बीच में, इसका नाम है हांस आइलैंड। हांस आइलैंड बिल्कुल बैरन अनइनहैबिटेड आइलैंड है, कोई व्यक्ति इस पर नहीं रहता, एक पेड़ का तिनका भी यहां पर आपको नजर नहीं आएगा। फिर भी इस आइलैंड को लेकर ये देश पिछले 40-50 सालों से झगड़ रहे थे। क्यों, अभी आपको आगे पता चलेगा। इसकी लोकेशन देखिए, सारा राज लोकेशन में ही छुपा हुआ है। तो अगर हम यूरोप में देखें तो ये है देश Denmark. अब आप सोच रहे होंगे इतनी देर से कि Denmark और Canada का आपस में कहां बॉर्डर आ जाता है जो ये दोनों लड़ रहे हैं एक आइलैंड को लेकर। तो याद रखिए कि Denmark की टेरिटरी है ग्रीनलैंड और ये ग्रीनलैंड Canada के बिल्कुल पास में है। तो यहां नॉर्थ अमेरिका में है Canada और इस Canada के जो आइलैंड्स हैं जो ऊपर Arctic क्षेत्र तक जाते हैं, इन्हीं के बिल्कुल पास में ये ग्रीनलैंड नाम का द्वीप है। अब ये मैप्स में काफी बड़ा नजर आता है लेकिन असलियत में इतना बड़ा है नहीं। इसका क्या कारण है जानना चाहते हो तो नीचे कमेंट में बताना, और जिसको पता है वो उस इफेक्ट का नाम लिख सकता है या जो ज्योग्राफिकल टर्म है वो बता सकता है कि क्यों ये ग्रीनलैंड इतना बड़ा नजर आता है। Coming back to our topic, तो जिस आइलैंड को लेकर डिस्प्यूट था वो ग्रीनलैंड और Canada के बीच में है and Greenland is part of Denmark. और आइलैंड जिसकी हम बात कर रहे हैं हांस आइलैंड, तो वो यहां पर स्थित है। ये देखिए, ये रहा वो हांस आइलैंड जिसको लेकर ये सारी लड़ाई इन देशों की चल रही है, इन दोनों देशों की चल रही थी। और ये जिस जगह पर स्थित है ये एलेस्मियर आइलैंड है। ये वाला जो आइलैंड है इसको कहते हैं एलेस्मियर आइलैंड, ये Canada का पार्ट है एंड this is Greenland. और यहां पर जो ये स्ट्रेट है इसे कहा जाता है, इसको, इसके दो नाम है, नैर्स स्ट्रेट, अभी आगे लिखा हुआ आ जाएगा चिंता मत करिए, नैर्स स्ट्रेट, और पर्टिकुलरली ये वाला जो एरिया है इसको कैनेडी चैनल भी कहा जाता है। पीडीएफ डाउनलोड करने वालों की सहूलियत के लिए ये मैप मैंने यहां पर प्रेजेंटेशन में भी ऐड कर दिया है। याद रखिए कि ग्रीनलैंड Denmark का डायरेक्टली हिस्सा नहीं है, ग्रीनलैंड एक होम रूल वाला स्टेट है। आपने मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ा होगा होम रूल लीग बनी थी, होम रूल की डिमांड आई थी, तो कुछ उसी प्रकार का होम रूल यहां ग्रीनलैंड को दिया गया है Denmark के द्वारा। टेरिटरी Denmark की है लेकिन it is not directly part of Denmark as a nation, यानी कि Denmark देश के अन्य हिस्सों की तरह इसकी गवर्नेंस नहीं होती है, इसे स्वायत्तता दी गई है। So it is like a home rule area.
अब ये जो आइलैंड है हैंस आइलैंड, यहाँ पर कोई नहीं रहता है। इससे नियरेस्ट प्लेसेस आप देखेंगे जहाँ लोग रहते हैं वो कितनी 200-300 किलोमीटर दूर है और केवल 50-60 लोग यहाँ पर रहते हैं। तो फिर प्रॉब्लम क्या है, इतने सुदूर इलाके में एक ऐसा चट्टान जहां पर कोई रहता भी नहीं है और केवल वन स्क्वायर माइल इसका एरिया है, लगभग डेढ़ दो स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है इस हांस आइलैंड का, इसके लिए इनके बीच में ये लड़ाई क्यों है? तो देखिए, उसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि यूरोप का एक बहुत ही पुराना उपनिवेशवाद का इतिहास रहा है। Europe was a colonial power, इसने बहुत सारे कॉलोनीज बनाए और कई कॉलोनीज पे आज भी इनका कंट्रोल है। हमें लगता है कि पूरी दुनिया आज़ाद हो गई है कॉलोनियलिज्म से, लेकिन सच्चाई ऐसी नहीं है। कई सारे छोटे छोटे आइलैंड्स या आज भी फ्रांस, इंग्लैंड जैसे देश जो हैं ये कंट्रोल में जमा कर बैठे हैं और इसी प्रकार का एक आइलैंड है ग्रीनलैंड। तो ग्रीनलैंड वैसे साइज में बड़ा है लेकिन आबादी यहाँ पर बहुत ही कम है, but that is also something of a colonial heritage जो यूरोप के देश आज भी कंट्रोल कर रहे हैं। एक चागोस आइलैंड भी है यहाँ पर, BIOT से कहते हैं, इसके बारे में भी जानना चाहते हो तो बताना कमेंट में, वीडियो बना देंगे किसी दिन इस पर। 1979 में ग्रीनलैंड के लोगों को Denmark के द्वारा होम रूल दे दिया गया। तो होम रूल में बेसिकली ये होता है कि आपको स्वायत्तता दे दी गई है लोकल मैटर्स में, लेकिन इंपॉर्टेंट मुद्दे जैसे कि इंटरनेशनल बॉर्डर, सिक्योरिटी, डिफेंस, ये सब केंद्र की सरकार यानी कि Denmark की सरकार हैंडल करती है। और ग्रीनलैंड के लोगों को डेनिश नेशनल कहा जाता है, उनके पासपोर्ट Denmark का ही बनता है। तो इस होम रूल की व्यवस्था के कारण ग्रीनलैंड के फॉरेन अफेयर्स Denmark की सरकार संभालती है। और Denmark और Canada की जो बॉर्डर है उसका एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। आपको जानकर हैरानी हो जाएगी कि ये वाला जो बॉर्डर है, मैरीटाइम बॉर्डर है, this is a water border, यानी कि समुद्र के अंदर एक जो बॉर्डर इनका बनता है, ये 2700 किलोमीटर लंबा है और दुनिया का सबसे लंबा मैरीटाइम बॉर्डर है। Yes, Canada and Denmark they share the world's longest maritime border. दुनिया में समुद्र में सबसे लंबी बाउंड्री शेयर करने वाले देश हैं Canada और Denmark, और वो ये वाली बाउंड्री है 2700 किलोमीटर लंबी, और इसी बाउंड्री पर ये हैंस आइलैंड बिल्कुल बीचों बीच स्थित है। प्रॉब्लम यह है कि इस हैंस आइलैंड की दूरी दोनों से बिल्कुल बराबर है, इक्विडिस्टेंट है। ये ग्रीनलैंड के तट से भी 18 किलोमीटर है और Canada की तट से भी एग्जैक्टली 18 किलोमीटर दूर है। अब वैसे तो हांस आइलैंड कुछ नहीं, एक पत्थर है, एक चट्टान है, 180 मीटर ऊंचा है, एक स्क्वायर माइल का इसका एरिया है, लेकिन ये ग्रीनलैंड और Canada दोनों के जमीन से एग्जैक्टली 18 किलोमीटर की दूरी पर है। तो यहाँ एलेस्मियर आइलैंड और यहाँ ग्रीनलैंड, इन दोनों की तटरेखा से 18 किलोमीटर की इसकी दूरी है। तो यूएन क्लॉज का कानून ये कहता है कि मान लीजिए ये आपकी तटरेखा है, ये दूसरे देश की तटरेखा है, अगर यहाँ पर कोई आइलैंड है इसे हम ए कह देते हैं, यहाँ पर एक आइलैंड है इसे बी, और यहाँ पर इसको कह देते हैं हम सी। तो एग्जैक्टली दोनों के बीच में एक लाइन बनाई जाएगी। मान लीजिए ये पूरा छत्तीस किलोमीटर लम चौड़ा स्ट्रेट है, वाटर बॉडी है, ये छत्तीस किलोमीटर चौड़ी है, और इस छत्तीस किलोमीटर चौड़ी बॉडी में ए आइलैंड ऑफकोर्स यहाँ पर नज़दीक है इस देश के, let's call this country X country and this is Y. तो ए आइलैंड हो जाएगा एक्स का, बी आइलैंड हो जाएगा वाई का, लेकिन सी आइलैंड को लेकर क्या किया जाए? तो यूएन क्लॉज एग्जैक्टली इसके ऊपर कुछ नहीं कहता है। यूएन क्लॉज कहता है कि दोनों देशों के बीच में बातचीत होनी चाहिए, या तो उसे डिवाइड कर लो या फिर एक देश दूसरे देश को दे दे, ये उम्मीद करी जाती है। एग्जैक्टली ये कैसे डिवाइड होगा इसके बारे में यूएन क्लॉज डिटेल में नहीं कहता है, थोड़ा सा ये लूप होल वाला एरिया है।
तो वैसे तो एक चट्टान को लेकर इतनी प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, लेकिन यहाँ पर ऑयल एंड गैस रिजर्व है। तो अगर सी आइलैंड एक्स का हो जाता है तो सी के आसपास का जो कोस्टल एरिया है या फिर उसके आसपास का जो समुद्री इलाका है, वहाँ पर माइनिंग का, मिनरल रिजर्व को एक्सप्लॉइट करने का सारा अधिकार इस देश का हो जाएगा। तो अब आप लोग इस प्रॉब्लम को समझ सकते हैं कि दोनों देश क्यों लड़ रहे हैं इस आइलैंड को लेकर। छोटा सा आइलैंड है, लेकिन नैर स्ट्रेट और हांस आइलैंड जो है, यहाँ पर ऑयल एंड गैस रिजर्व्स बताए गए हैं। अभी वहाँ पर दोहन नहीं होता है, there are no extraction points, लेकिन वहाँ पर रिजर्व हैं, ये बात तो तय है। रिजर्व है लेकिन एक्सट्रैक्शन क्यों नहीं हो रहा है? Because of the weather, because of icebergs etcetera, बहुत सारी प्रॉब्लम है, इसके कारण वहाँ पर एक्सट्रैक्शन नहीं हो पा रहा। लेकिन जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज बढ़ रहा है वैसे वैसे बर्फ पिघलती जाएगी और वहाँ पर एक्सट्रैक्शन करना ईजी होता जाएगा। आज अगर किसी को वहाँ पर ऑफशोर ड्रिलिंग करनी है तो ऑफशोर ड्रिलिंग के लिए वो बड़े बड़े प्लेटफॉर्म नहीं लगा सकते, उन्हें हांस आइलैंड की जरूरत पड़ेगी। जो भी देश यहाँ पर ड्रिलिंग करने चाहे करना चाहेगा उसे हांस आइलैंड की आवश्यकता बिल्कुल रहेगी। आइए अब इस डिस्प्यूट का, इस लड़ाई का इतिहास जान लेते हैं। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन Whisky war क्यों कहते हैं अभी आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए 1973 में Canada और Denmark ने ये डिसाइड किया कि क्यों ना बॉर्डर बना दिया जाए। ये जो Denmark और Canada के बीच में इतना लंबा चौड़ा समुद्र का एरिया है, इसको प्रॉपरली डीमार्केट कर लेते हैं, क्योंकि भविष्य में कहाँ पर कौन ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कर पाएगा ये स्पष्ट हो जाए। तो यहाँ पर जब ये बॉर्डर मार्क किया जा रहा था उस समय हांस आइलैंड को लेकर डिस्प्यूट हुआ, तब से शुरू हो गया था। तो इन्होंने कहा कि चलो छोड़ देते हैं, तो बॉर्डर पूरा मार्क हो गया, बीच में बस ये टेरिटरी इन्होंने छोड़ दी कि इसे बाद में देखेंगे। लेकिन 1980 के बाद से ये विवाद थोड़ा बढ़ गया। कारण क्या था, यहाँ पर जो भी रिसर्च टीम जाती थी वो अपने देश का झंडा रखकर आ जाती थी, छोटे छोटे नोट्स लिख देते थे कि welcome to Denmark, ये हमारा एरिया है। Canada वाले भी कुछ ऐसा ही करते थे। तो एक बड़ा फेमस किस्सा हुआ था 1980 में, एक Canada के सीनियर मिनिस्टर थे, वो वहां पर पहुंचे इस आइलैंड पर और एक Whisky की बॉटल को वहां पर रख दिया। एक कैनेडियन Whisky थी, ब्रांड वैंड मत पूछना मुझसे, तो उन्होंने कैनेडियन Whisky वहां पर रखी और ये कहा कि welcome to Canada. Denmark इससे काफ़ी नाराज़ हो गया। कुछ साल बाद उन्होंने अपने एक मंत्री को भेजा और Denmark का एक लोकल ड्रिंक होता है डैनिश श्नैप्स, I guess इसे ऐसे ही प्रोनाउंस करते हैं, मुझे नहीं पता। तो जो भी वहाँ का Denmark का फेमस लोकल अल्कोहल का ब्रांड था उसको वहाँ पर रखकर आ गए और उन्होंने लिख दिया welcome to Danish island. और ये सिलसिला चलता रहा। कभी कोई रिसर्चर वहाँ पर कुछ रख देता है, कभी कोई मिलिट्री शिप किसी का जा रहा है तो वो रुक कर एक झंडा लगा देगा अपना। तो ये तकरार एक तरह से चलती रहती है, बट कभी गोलियां नहीं चली इनके बीच में। वैसी टकरार नहीं हुई जैसा सीरियस बॉर्डर डिस्प्यूट्स में होता है। तो एक तरह से मस्ती मजाक ही चल रहा था, ये छोटे से चट्टान को लेकर लड़ रहे थे आपस में, कई बार जोक्स भी कर लेते थे, लेकिन हाँ दुनिया जोक करती थी, ये इसे सीरियसली लेते थे काफ़ी। तो कुल मिलाकर लगातार 30-40 साल तक ये झंडा रखने का सिलसिला चलता रहा और सोशल मीडिया आ गया। उसके बाद से जैसे ये देखिए कोई नेवी के कमांडर हैं, ये गए, इन्होंने अपना झंडा लगाया, फोटो खींच के डाल दिया सोशल मीडिया पे, सामने वाले देश के लोग भड़क गए, उन्होंने भी यही हरकत करी कुछ महीनों बाद। तो ये चलता रहा। अब इतना समय हो गया लेकिन आपस में कभी इनके गोलियां नहीं चली। ऑफकोर्स नेवी बहुत बार यहाँ पर गई, नेवल शिप्स वहाँ जाकर उस आइलैंड पर एक्सप्लोरेशन वगैरह भी करके आए। लेकिन 2005 आते आते इन दोनों देशों ने तय कर लिया कि अब बहुत हो गया, 30 साल इन्होंने ये सब कर लिया, 25 साल, उसके बाद अब इसे सेटल करने का फैसला लिया जाता है। So they decided to end this dispute और अब इन्होंने बहुत सालों की वार्ता के बाद फाइनली ये डिसीजन लिया है कि इस आइलैंड को बांट दिया जाए। तो अभी 14 जून 2022 को Canada और Denmark ने फाइनली अपनी बाउंड्री को फिर से फॉर्मली डिफाइन किया है और इस बाउंड्री में इस बार हैंस आइलैंड को भी शामिल किया गया है, तो हांस आइलैंड डिवाइड होगा, ठीक है। और ये डिवीजन करने के लिए दोनों देश राजी क्यों हैं? क्योंकि दोनों को पता है क्लाइमेट चेंज के कारण ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, आइसबर्ग कम हो रहे हैं, तो धीरे धीरे नॉर्थ वेस्ट पैसेज खुलता जाएगा, यहाँ से जहाज निकलने शुरू हो जाएंगे, ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन भी शायद आने वाले सालों में चालू हो जाएगा। So it is necessary to solve the dispute, जल्द से जल्द इसे सॉल्व करना जरूरी है ताकि भविष्य में दोनों देशों के लिए बेहतर स्थिति यहाँ पर बनी रहे। ये नॉर्थ वेस्ट पैसेज आपको पता होना चाहिए क्या है। तो देखिए, यूरोप से एशिया पहुंचने का एक बहुत ही छोटा रास्ता है, एक शॉर्टकट है जो Canada के इन आइलैंड्स के बीच में से होते हुए जाता है। प्रॉब्लम ये है कि ये रास्ते हमेशा बंद रहते थे, पूरे 12 महीने बर्फ जमी रहती थी इनमें, लेकिन जैसे जैसे धरती का तापमान बढ़ रहा है तो कुछ हफ्तों के लिए, कुछ महीनों के लिए कभी-कभी ये पैसेजेस खुल रहे हैं। और अक्सर आप न्यूज़ में पढ़ेंगे कि किसी एक बड़े जहाज़ ने ये नॉर्थ वेस्ट पैसेज को क्रॉस कर लिया। अभी भी पूरे समय ये ओपन नहीं रहता है, it is hardly for few weeks के आप यहाँ से जहाज़ को निकाल सकते हैं, लेकिन आने वाले समय में ये टाइम पीरियड बढ़ता जाएगा, 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने, फिर 5 महीने हो जाएगा। तो slowly and steadily this north west passage will increase in usage. याद रखना दो तरह के पैसेज हैं, एक नॉर्दर्न रशिया का नॉर्दर्न सी रूट भी है, तो ये रशिया के तट के निकट चलता है ये वाला रास्ता, ये भी रास्ता है, और ये दूसरा नॉर्थ वेस्ट पैसेज यहाँ ग्रीनलैंड Canada के बीच में से होता हुआ, Canada के आइलैंड्स में से होता हुआ इधर पैसिफिक ओशन में निकल जाता है, ठीक है। तो दो रास्ते हैं, इन दोनों के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, ज्योग्राफिकली कहाँ पर स्थित है ये पता रखिए, ओके। तो हैंस आइलैंड का जो इन्होंने सॉल्यूशन निकाला है ये दुनिया के दूसरे देशों के लिए भी एक अच्छा एग्जाम्पल है कि आप बिना लड़ाई झगड़े के, बिना गोलियां चलाए अपना बॉर्डर डिस्प्यूट सॉल्व कर सकते हैं। हालांकि हमारे जैसे इंडिया चाइना के बॉर्डर डिस्प्यूट के संदर्भ में अगर आप देखोगे तो ये तो कुछ भी नहीं है, चुन्नू मुन्नू सा डिस्प्यूट है, but still it's a good step. तो 60% आइलैंड अब चला जाएगा Denmark के पास, बाकी जाएगा Canada के पास, और यूएस अब इकलौता देश नहीं है जिसके साथ Canada लैंड बॉर्डर शेयर करता है। तो ये ज्योग्राफी में दुनिया में एक बदलाव हो गया है। वैसे आप जानते ही होंगे कि ये Canada के बॉर्डर्स हैं, तो इसके लैंड बॉर्डर्स बस ये दो ही जगह तो हैं, यहाँ अलास्का के साथ और यहाँ मेनलैंड यूएस के साथ। तो अभी तक Canada की ज़मीन पर बाउंड्री केवल एक यूएस देश के साथ थी, लेकिन अब यहाँ एक छोटी सी इस मैप में नज़र नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर ये छोटी सी बाउंड्री इस हांस आइलैंड पर Denmark के साथ भी हो जाएगी। तो Canada का लैंड बॉर्डर दो देशों के साथ होगा, US and Denmark. Coming to the prelims question जो मैंने आपसे पूछा था, तो देखिए इसमें तीनों ही बातें बिल्कुल सही है। 12 नॉटिकल माइल वाला जो ये लिखा हुआ था, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। बेस लाइन से 12 नॉटिकल माइल्स मेजर किया जाता है, यहाँ तक इसका टेरिटोरियल सी है, टेरिटरी होती है उस देश की 12 नॉटिकल माइल तक।
Ships of all state whether coastal or landlocked enjoy the right of innocent passage. ये इनोसेंट पैसेज के बारे में मैंने पिछले साल डिस्कस भी किया था। अगर आपने मेरा ग्रीस टर्की मैरीटाइम डिस्प्यूट वाला वीडियो देखा है तो उसमें ये पूरी डिटेल मैंने करी थी। डायरेक्टली ये क्वेश्चन यहाँ से ही आया है, मतलब ऐसा नहीं कह रहा कि मेरा वीडियो देख के क्वेश्चन बनाया। ऑफकोर्स यूएन क्लॉज अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बाय the way आप चाहते हैं कि यूएन क्लॉज को अलग से एक वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूँ, मैं फिर से कर दूंगा, ठीक है। लेकिन ये अगर आपने वीडियो देखा था तो इनोसेंट पैसेज इसमें मैंने अच्छे से समझाया था। उम्मीद करता हूँ कि जिसने देखा वो सही करके आया होगा। ओके, और ये 200 नॉटिकल माइल का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, तो आंसर इसका होगा डी। अगर आपको इस lecture का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे लेक्चर्स के अपडेट्स भी आपको यहाँ प्राप्त हो जाएंगे। अगर यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं 2023-24 के लिए तो Unacademy ऐप पर देश के बेस्ट एजुकेटर्स लाइव पढ़ाते हैं। यहाँ पर प्लेटफॉर्म पे आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिलेंगी। Many of the toppers have been from Unacademy in 2021। आप इनकी सारी डिटेल्स वेबसाइट पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। आपको कोई भी डाउट है 23-24 एग्जाम की तैयारी कैसे करें तो इस फ़ोन नंबर पर कॉल कीजिए 7825860095। यहाँ पर आपको बैचेस किस तरह से तैयारी करनी चाहिए पूरा सॉल्यूशन मिल जाएगा। प्लस आइकॉनिक दो प्रकार के Subscription है, यहाँ पर कॉम्बो Subscription भी होता है जिसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों की तैयारी होती है। जो भी Subscription आप लेते हैं उसमें आपको 10% डिस्काउंट मिलता है MAHIPAL कोड का इस्तेमाल करने पर करने पर। आइकॉनिक Subscription में आपको वन ऑन वन मेंटरशिप प्राप्त होगी। ऑप्शनल के सब्सक्रिप्शंस भी अलग से अवेलेबल हैं। ये सारे Subscription 0% ईएमआई पर आप अवेल कर सकते हैं। हर हफ्ते नए बैचेस बनते हैं, इनको ज्वाइन कीजिए। बैच में आपको कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, पूरा शेड्यूल बनाकर आपकी तैयारी हम करवाते हैं। अभी एक ऑफर चल रहा है जिसमें वन ईयर Subscription लेने पर आपको छः महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी। Every one year Subscription will get six month extra validity. तो फ़ायदा ये होगा इसका कि प्रीलिम्स टू प्रीलिम्स आप तैयारी करेंगे, लेकिन उसके बाद मेंस के पहले जो बैचेस होते हैं उनका भी आपको फ़ायदा मिल जाएगा और ये केवल आज इस ऑफर के तहत आपको फ़ायदा मिलेगा। ओके, सो इसको अवेल करिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। कोई भी डाउट्स हैं तो आप हमारे डाउट सेशंस में इन्हें क्लियर कर सकते हैं। ऑप्शनल कार्निवल के तहत अभी नए बहुत सारे बैचेस स्टार्ट हुए हैं ऑप्शनल के। Pathfinder current affairs test series में हिस्सा लेकर आप अमेजॉन के गिफ्ट वाउचर्स को जीत सकते हैं। कॉम्बैट में हिस्सा लीजिए, बहुत सारे टॉपर्स यूपीएससी के इस बार कॉम्बैट में भी टॉपर्स थे। ओके, और इन्होंने बोला भी है बहुत सारे इंटरव्यूज़ में आप जाके देख सकते हैं कि इनको कॉम्बैट का कितना फ़ायदा मिला था। और सबसे बड़ी बात कि आपको स्कॉलरशिप भी यहाँ पर मिल जाएगी। Thank you so much, have a great day.